आखिरकार चाइना में क्या हो रहा है? चाइना के सबसे बड़े मार्केट में तबाही आ गई है। यहाँ तक कि एक दिन का वो फेस्टिवल जिसकी वजह से चाइना को भरपूर कमाई होती थी, उसने भी इस बार गजब का धोखा दे दिया और ऊपर से गोल्डमैन ने भारत को अप कर दिया और चाइना के हांगकांग पर कहर बरपा दिया। जानेंगे चाइना के साथ क्या कुछ चल रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ एक बहुत बड़ी खबर आ रही है और ये आ रही है यूके से। यूके की जो गृह मंत्री थी सुएला ब्रेवरमैन, उनको मंत्री पद से हटा दिया गया है और क्यों हटाया गया है के बारे में भी जानेंगे। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। कहते हैं राजनीति में कुछ भी अस्थायी नहीं होता है और ऐसा ही राजनीति में कुछ भी परमानेंट नहीं होता है। ऐसा ही देखने को मिल रहा है इस वक्त यूके में। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, ये हैं यूके के पूर्व प्रधानमंत्री जिन्हें बनाया जा रहा है टोनी ब्लेयर को बनाया जा रहा है मानवीय सहायता का कोऑर्डिनेटर गाजा के लिए। इसके अलावे यूके ने फुल सपोर्ट दिया है इजराइल को गाजा और हमास के मामले में। और ये देखने को मिल रहा है कि यूके पूरी तरीके से पद चिन्हों पर चल रहा है अमेरिका के। वैसे भी अमेरिका जो करता है उसके खिलाफ यूके कभी नहीं जाता है और ये इतिहास गवाह है। तो यहाँ इजराइल मामले में भी यूके की तरफ से फुल सपोर्ट जा रहा है। फिर अचानक से ये खबर आती है, स्क्रीन पर आप आर्टिकल देखिए कि सुएला ब्रेवरमैन को हटा दिया गया है। और हटाने की बात छोड़िए, क्यों हटाया है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गया है। ब्रिटिश प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने भारतीय मूल की नेता जो उनकी गृह मंत्री थी सुएला ब्रेवरमैन को अपने पद से बर्खास्त कर दिया है। बीबीसी ने बताया है कि ये चाहते हैं कि जो टीम है उस टीम में फेरबदल चल रहा है। अब फेरबदल तो लग रहा है नहीं कि ये कारण है सुएला ब्रेवरमैन को हटाने का। कहा जा रहा है कि इनके बर्खास्तगी के पीछे का वजह है उनका विवादित बयान। उन्होंने एक अखबार को दिए इंटरव्यू में लंदन पुलिस को फलस्तीनियों का समर्थक कह दिया था। मामला क्या था? तो मामला जुड़ा हुआ था युद्ध विराम दिवस पर लंदन की सड़कों पर मार्च से, जिसमें पुलिस ने फलस्तीनी समर्थकों के मार्च में व्यवधान डालने वाले इजरायली समर्थकों को गिरफ्तार किया था। ब्रिटेन में आंतरिक मामलों की मंत्री और भारतीय मूल की ब्रिटिश नेता सुएला ब्रेवरमैन को तनाव भड़काने और विवादित बोल के कारण कहा जाता है कि बर्खास्त किया गया है। ब्रेवरमैन ने शनिवार के दिन हुए मार्च को संभालने के पुलिस के तरीके पर सवाल उठाया।
बीते शनिवार को लंदन की सड़कों पर करीब तीस हजार लोगों ने फलस्तीनियों के समर्थन में रैली निकाली। ये रैली संसद तक निकाली गई थी। इस दौरान इजराइल के समर्थक भी सड़क पर आ गए और दोनों पक्षों के बीच हो गई हाथापाई और इस घटना पर पुलिस ने एक्शन लिया। करीब 100 लोगों को गिरफ्तार किया गया कथित तौर पर और सुएला ने इसी मार्च पर बयान दे दिया। लंदन पुलिस फिलिस्तीनी समर्थकों की तरह काम कर रही है। आरोप लगाया गया कि पुलिस ने सिर्फ इजराइल का समर्थन करने वाले को गिरफ्तार किया। उनके इस बयान की काफी आलोचना हो गई। सुएला ब्रेवरमैन के बयान के बाद सुनक सरकार पर उन्हें हटाने का दबाव लगातार बढ़ता जा रहा था। सुएला पर मामले में तनाव बढ़ाने और दक्षिणपंथी प्रदर्शनकारियों को लंदन की सड़कों पर उतरने के लिए प्रोत्साहित करने के आरोप लगने लगे, आलोचना की जाने लगी और कई ऐसे नेता भी सुएला ब्रेवरमैन के इस बयान के खिलाफ आ गए। अब ऐसे में जाना जाने लगा कि दबाव तो बन रहा है। सुएला ब्रेवरमैन हालांकि कई बार देखा जाता है कि बड़ा ही विवादित बयान ये दे देती हैं और इनके बारे में ये कहा जाता है कि ये अपने आप को भविष्य में प्रधानमंत्री पद के तौर पर देखती हैं और यही वजह है कि सुएला ब्रेवरमैन अपने आप को एक दक्षिणपंथी नेता की तरह पेश करती हैं। हालांकि अब जो भी है, फिलहाल की कहानी तो यहाँ पर यही है और यहाँ पर नए जो गृह मंत्री बने हैं वो गृह मंत्री बन गए हैं जेम्स क्लेवरली और डेविड कैमरून बन गए हैं यूके के फॉरेन सेक्रेटरी। ऋषि सुनक ने जिस तरीके से सफल किया है उस सफल में दिख रहा है कि बहुत सारी चीजें सफल हो गई हैं। पर जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ सबसे धमाकेदार खबर निकल कर आ रही है चाइना से। चाइना की इकोनॉमी ना सुधरते सुधरते बिगड़ जा रही है। ऐसा लगता है जैसे बहुत सारी चीजें हैं जो गलत थी और ये अचानक से एक एक करके बबल की तरह फूट रही हो। मुझे याद आता है जो बाइडेन का वो कहना, स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं कि जो बाइडेन ने कहा था कि चाइना की जो अर्थव्यवस्था है ना वो एक टिकिंग टाइम बॉम्ब है, ये इन्होंने कहा था। और अब ऐसा लगता है कि हाँ, ये जो कह रहे हैं इसके पीछे कुछ तो जरूर है, क्योंकि आपको बता दें एक के बाद एक समस्याएं चाइना की बढ़ती जा रही हैं और इसी वक्त सामने में दिख भी रही हैं। सबसे पहले हांगकांग के इस शेयर को देखिए, ये शेयर आपको गिरता हुआ दिख रहा है और आप बता दें इस तरीके के कई सारे शेयर हैं जो हांगकांग मार्केट में गिर रहे हैं। हांगकांग को माना जाता है चाइना का दिल, इसलिए माना जाता है क्योंकि यहाँ से एक अच्छी खासी कमाई चाइना को हमेशा से होती है। हांगकांग में कई तरह के बेनिफिट हैं, कई तरह की छूट है, जिसकी वजह से निवेश भी बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन पहली बार ऐसा देखने को मिल रहा है कि हांगकांग मार्केट यहाँ पर डूब रहा है और हांगकांग मार्केट को बचाने के लिए ऐसा नहीं है कि कोशिशें नहीं की जा रही है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, इस आर्टिकल में हांगकांग स्टाम्प ड्यूटी को कट करने पर विचार कर रहा है और कोशिश कर रहा है कि मार्केट में निवेश बढ़े, न कि यहाँ से निवेश निकले। तो चाइना भी यहाँ पर बहुत सारी कोशिश कर रहा है, पर यहाँ पर गोल्डमैन ने और भी काम को खराब कर दिया है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, गोल्डमैन की एक रिपोर्ट ये कह रही है कि India के शेयर इस वक्त बूम पर चल रहे हैं, यहाँ पर निवेश करो, और हांगकांग वाले चाइना स्टॉक को इन्होंने downgrade कर दिया है। अब जब कोई संस्था कहती है ना यहाँ पैसे लगाओ, यहाँ से पैसे रिटर्न अच्छे आएंगे, वहाँ मत लगाओ, वहाँ अच्छे नहीं आएंगे, तो निवेशक टेंशन में आ जाता है और निवेशक फिर जल्दी निवेश नहीं करता है, कोशिश करता है जो डूबने वाले हैं, जहाँ पहले ही लाल चिन्ह आ गया है वहाँ से निकाल लो शेयरों को, और ऐसा ही होता है। तो गोल्डमैन ने यहाँ पर एक समस्या खड़ी कर दी। वहीं दूसरी तरफ एक बड़ी उम्मीद थी चाइना को। चाइना के यहाँ एक फेस्टिवल होता है एक दिन का, जैसे अमेरिका वगैरह में होते हैं ना Black Friday, Cyber Friday, Prime Day, इस तरीके के इवेंट्स निकाले जाते हैं ताकि वहाँ पर बिक्री अच्छी हो। और ऐसा ही चाइना के अंदर होता है Single's day, और इस Single's day में इस बार जो बिक्री हुई, वैसे तो बिक्री देखेंगे आप तो अच्छी ही हुई है और पिछले साल के मुकाबले में तीन प्रतिशत ज़्यादा हुई है। पर आपको बता दें पिछले साल के मुकाबले में ये फिर भी कम है। चौदह से सत्रह प्रतिशत की हर साल बढ़ोतरी होती थी, लेकिन इस साल जो बढ़ोतरी हुई है वो मात्र तीन प्रतिशत की हुई है, जो ये बता रहा है कि अब यहाँ पर लोग ज़्यादा खरीदने के पीछे नहीं भाग रहे हैं। फर्स्ट पोस्ट की इस रिपोर्ट को देख सकते हैं आप। ये सिंगल डे से भी जो उम्मीदें थी चाइना की, वो उम्मीदें धराशायी हो गई। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।